आज मैं आपके साथ कुछ अनोखा चीज़ करने वाली हूँ वैसे क्या है ओ तो मैं आपको आपको दिखाने वाली हूँ यह चितरगड से लाए थे मेरे हजबन गे थे चितरगड तो महां से लेके आये थे यह जो साड़िया है इसके खासियत है कि यह धागा से बनाए गया है लेकिन नाचुरेल जो होता है उससे जैसे कि केले का केले प्लांट का जो रेशा हो गया उससे और कोई लोटोस का स्टेम का जो रेशा हो गया उससे बनाए गया है और फिर बहुत तरह के चीज़े है जिसे यह बनाए गया है नाचुरेल कलर है नाचुरेल रेशा है यह वा उसमें फ्लावार है बहुत लाइट वेट है और समर पेनने के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा आप डेलियूज भी कर सकते हैं इसको या फिर कहीं पार्टी में भी जा सकते हैं पेनके यह जो सेकंड बाला है यह बिल्कुल कटन का है और इसका जो बॉडर है कुछ ट्रैवल से ही बनाया जाता है आप सबको तो पता ही होगा कि चितरगर रानी पदमाबती के लिए जाना जाता है लेकिन और एक चीज वहां पे भी है वह कपड़ा का जो मार्केट है बहुत बड़ा मार्केट है वहां पे सारे बड़े बड़े जो कंपनी जी है वहां पे उनका फैक् साड़ी के तिसरा साड़ी जो है इसमें भी elephant pattern बना हुआ है लेकिन वह भी flower and leaf से है design इसको बहुत अच्छे लग रहा है इस जो साड़ी है इसको कोई भी पहन सकते हैं बहुत ही elegant look इसके आ रही है print तो मैंने आपको दिखा दिया किस तरह से बनाया गया है और believe me friends इतना lightweight है कोई भी इसको पहन सकते हैं और घर पे भी पहन सकते हैं पाटी में भी पहन के जा सकते हैं सबसे अच्छी बात जो है वह natural चीजों से बना हुआ है और इसको dry clean करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है और जो चीज लाए है वह बिल्कुल अनोखा है और वह है एक रजाई यह रजाई एक magical रजाई है magical क्यूं है मैं आपको बताते हूं सायदा आपने अभी सुना ही नहीं होगा कि किसलिए है मैं दिखाती है आपको यह देखिए बिल्कुल साइनी है और पीछे की साइड में cotton है और आगे के साइड में सिल्कुल है और इसका जो खासियत है ओ है कि अगर आप body खो रही है आपकी दबे ठीक नहीं लग रही है तो इसको आप ओड के सो सकते हैं या फिर बिछा के भी इसको सो सकते हैं इस जड़ी बुटी से बना हुआ है आपने कभी सुना है क्या इस तरह का चीजे बनता है और इसको खोलने से इतना कुसबू आती है इसको भी फिटिकर में दो के उसके बाद ही जाके इसको यूज करना होगा ऐसे भी नहीं कर सकते हैं और इसको भी ड्राइट लेनिंग की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है तो फ्रेंट्स ऐसे चीज भी मिलती है तो यह रही मिल्टी चित्तोर्गर्टी और अनुखा शॉपिंग जिसके बारे किसी नहीं सुना होगा हम सब तो ऑनलाइन स्वापिंग में बिजी रहते हैं ऑनलाइन देखते हैं और खरीते हैं लेकिन फ्रेंट्स जो ऐसे कुछ से तो ट्रांस्पोर्ट होता ही है लेकिन वह जगा उसी चीज के लिए फेमस है तो आई होप आपको आज का वीडियो मेरी अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी तो प्लीज लाइक मैं वीडियो से अन मैं वीडियो और सब्सक्राइब टू मैं चैनल फिर मिलेंगे एक एक्साइटिंग वीडियो के साथ तक के लिए बाई बाई टेक केर